सब्सक्राइब कीजिए चैनल mechvidyarthi को और आने वाली न्यू Videos की इंफॉर्मेशन के लिए बेल आइकन को भी जरूर दबा दीजिए। हेलो विद्यार्थियों, मैं मुकेश कुमार वेलकम करता हूं आपका चैनल mechvidyarthi में। आज हम बात करेंगे how to select effective project. Students, आपको आपके फाइनल ईयर में एक मेजर Project बनाना होता है, तो उस Project को हम किस तरह से सेलेक्ट करें कि आपका जो Project हो वो इनोवेटिव हो, इफेक्टिव हो। तो उसके मेन क्या-क्या स्टेप्स हैं, कैसी उसकी प्रोसेस होती है, मैं आपको समझाऊंगा। इस लेक्चर वीडियो को आप प्लीज लास्ट तक जरूर देखिएगा, तभी आपको इसका बेनिफिट मिल पाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। स्टूडेंट्स का Project बनाने में क्या-क्या बेनिफिट है। देखिए, Project को एक कंबाइंड Team एफर्ट के द्वारा बनाया जाता है। दो या दो से ज़्यादा स्टूडेंट्स आपस में एक Team बना के Project को डेवलप करते हैं और ये Project किसी प्रोजेक्ट गाइड या किसी Mentor के अंदर बनाया जाता है। एक Project डेवलप करने से आपकी सब्जेक्ट नॉलेज बढ़ती है, आपका प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस भी बढ़ता है, आपकी जो स्किल्स हैं आपको उनको दिखाने का चांस मिलता है, आपको Team वर्क के बारे में नॉलेज मिलती है, आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स इंक्रीज होती हैं और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को किस तरह से फेस किया जाता है ये भी आपको एक्सपीरियंस होता है। अब Project Making की क्या प्रोसेस है। सबसे पहले Team का सिलेक्शन किया जाएगा, फिर लिटरेचर Survey किया जाएगा, टॉपिक सिलेक्शन करेंगे, अपना प्रोजेक्ट गाइड या Mentor को सिलेक्ट करेंगे। नेक्स्ट Project पे वर्किंग की जाएगी, उसकी फैब्रिकेशन या एक्सपेरिमेंटल वर्क किया जाएगा। लास्ट Project कंप्लीट होने के बाद हम उसकी Project report बनाएंगे। फर्स्ट पॉइंट हम डिस्कस करेंगे Selection of Team. A great project needs lots of innovative minds. अगर आपको एक बहुत ही अच्छा Project बनाना है तो आपके Team मेंबर्स इनोवेटिव होने चाहिए। Selection of Team सबसे पहला पॉइंट है और बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर आपके Team मेंबर्स अच्छे होंगे, आपके बीच में म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग होगी, आप सभी एक कॉमन म्यूचुअल गोल पर काम करेंगे तो आपका Project एक बहुत ही अच्छा Project बनेगा। इसलिए आप लोग ट्राई करें कि आप एक क्रिएटिव माइंड वाले लोगों के साथ अपनी Team बनाएं जो आपस में अंडरस्टैंडिंग से रहें और उनके बीच में कोई भी क्लैशेस ना हो। अगर आपकी Team अच्छी होगी तो आगे आपको जो रिसोर्सेज चाहिए होंगे Project बनाने के लिए वो भी आपको आसानी से मिल जाएंगे। अगला पॉइंट हम लोग डिस्कस करेंगे Survey.
Project ideas के लिए आपको लिटरेचर Survey करना होता है, यानी कि आपको जर्नल्स या लिटरेचर पेपर्स को रीड आउट करके वहाँ से अपने project ideas सेलेक्ट करने होते हैं। इसके साथ साथ आप यूट्यूब वीडियोस, ट्रेंडिंग फोटोज या सोशल मीडिया के द्वारा भी अपने project ideas को सेलेक्ट कर सकते हैं। ये कुछ ऐसे सोर्सेस हैं जो आपको न्यू टेक्नोलॉजीज के बारे में भी जानकारी देते हैं और इन्हीं टेक्नोलॉजीज के बेसिस पे आप कुछ अपने project ideas को सेलेक्ट कर सकते हैं, जिनमें से बाद में एक आप टॉपिक के रूप में सेलेक्ट करेंगे। तो Survey करने के बाद आपके पास कई सारे आइडियाज आ जाते हैं, फिर उनमें से आप एक टॉपिक को अपने प्रोजेक्ट के लिए फाइनल करते हैं। अब टॉपिक फाइनल करने से पहले आपको ध्यान रखना होता है कि इसके कुछ पर्टिकुलर पैरामीटर भी हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। इसमें जो पहला पैरामीटर है वो है एरिया ऑफ इंटरेस्ट, कि जो प्रोजेक्ट टॉपिक आपने सेलेक्ट किया है उसमें आपका और आपके Team मेंबर्स का इंटरेस्ट है या नहीं। अगर आपका इंटरेस्ट उसमें होगा तो आप उस प्रोजेक्ट को बहुत ही अच्छे एनर्जी लेवल के साथ में कंप्लीट कर पाएंगे। Second one is resource availability. आपने जो प्रोजेक्ट टॉपिक सेलेक्ट किया है उसमें यूज होने वाले रिसोर्सेस यानी कि मटेरियल, मशीन्स या आपको एक्सपेरिमेंट करना है तो उस पर्टिकुलर एक्सपेरिमेंट करने के लिए जो जो रिसोर्सेस हैं वो आपको आसानी से मिल जाएंगे, ये भी आपको ध्यान रखना है। Third one is cost of project. जो आपके Team मेंबर्स ने मिलकर एक पर्टिकुलर बजट अपने प्रोजेक्ट को डेवलप करने के लिए डिसाइड किया है, आपके प्रोजेक्ट की कॉस्ट उस बजट से ज़्यादा तो नहीं है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। द वैल्यू एडिशन, जो प्रोजेक्ट होता है वो कुछ इनोवेटिव वैल्यू ऐड करता है, तो आपको देखना है कि आपका जो प्रोजेक्ट टॉपिक है वो कोई वैल्यू ऐड कर रहा है, तो ये आप देखेंगे। Time required to complete the project. Project को फर्स्ट फेज से फाइनल फेज तक पहुंचाने के लिए जो पर्टिकुलर टाइम लिमिट आपके कॉलेज के द्वारा दी गई है उस पर्टिकुलर टाइम लिमिट में ही आपको अपने प्रोजेक्ट को कंप्लीट करना होता है। तो आप अपने प्रोजेक्ट टॉपिक को इस तरह से सेलेक्ट करेंगे कि आपके पास जो टाइमिंग है उस टाइमिंग रेंज के ही अंदर आपका पूरा का पूरा प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाए। एक एडवाइस जो आप सभी के लिए है कि आप जब भी प्रोजेक्ट टॉपिक सेलेक्ट करें तो पर्टिकुलर उस एरिया से सेलेक्ट करें जिसमें आपका कुछ पहले से थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस है। और प्रोजेक्ट टॉपिक सेलेक्ट करने के लिए सभी Team मेंबर्स आपस में मिलके ब्रेन स्टॉर्मिंग सेशन करा करें, जिससे कि आपको अलग-अलग आइडियाज़ Team के बीच में डिस्कस करने को मिलेंगे। उन आइडियाज़ पे आप प्रो और कॉन्स निकाल सकते हैं, क्या-क्या उसके एडवांटेज हैं, क्या-क्या उसके डिसएडवांटेज हैं, और फाइनली आपको एक टॉपिक मिल जाएगा। तो ये जो सेशन होते हैं ये हाईली प्रोडक्टिव रहते हैं। नेक्स्ट, हमेशा ध्यान रखें कि आपका जो प्रोजेक्ट का बजट है वो कितना है, आपके Team मेंबर्स कितना कंट्रीब्यूट कर रहे हैं फाइनेंशियली, और आपके जो प्रोजेक्ट में मटेरियल या प्रोसेस यूज हो रही है वो ज़्यादा कॉस्टली तो नहीं है, आपके बजट से ऊपर तो नहीं जा रही है। तो ये आप हमेशा ध्यान रखेंगे और प्रोजेक्ट को इस मैनर में कंप्लीट करेंगे कि वो आपके बजट के अंदर रहे। थर्ड जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि प्रोजेक्ट हमेशा कुछ वैल्यू ऐड करता है, तो जो आपने प्रोजेक्ट टॉपिक सेलेक्ट किया है वो या तो कोई प्रॉब्लम को सॉल्व करे या कुछ नया इनोवेट करे या क्रिएट करे या किसी वर्क को करने का, किसी प्रोसेस को करने का एक बेटर वे निकाले। नेक्स्ट टॉपिक है Selection of Mentor. देखिए स्टूडेंट्स, आपको हमेशा आपके जो गाइड्स हैं या प्रोफेसर्स हैं उनसे अपने टॉपिक को डिस्कस करके, जो आपने लिटरेचर Survey किया है वो सभी डिस्कस करके उनमें से किसी एक को अपना प्रोजेक्ट Mentor बनाना चाहिए। जो प्रोजेक्ट Mentor है वो आपके आगे जो प्रोजेक्ट बनने वाला है उसमें टाइम टू टाइम आपको सजेशन देते रहेंगे और आप अगर कहीं किसी फेस पर कुछ प्रॉब्लम में फंस जाते हैं तो गाइड आपको उससे निकालने के लिए सॉल्यूशन भी देता है। तो प्रोजेक्ट Mentor बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है किसी भी प्रोजेक्ट को प्रॉपरली डेवलप करने के लिए। और ध्यान रखिएगा कि जो आप टॉपिक सेलेक्ट कर रहे हैं एज अ प्रोजेक्ट, वो आपके Mentor की सलाह से ही बने, क्योंकि जो भी आपको इसमें प्रोसेस करनी है, जो भी मटेरियल सेलेक्ट करना है, उसको प्रॉपर रूप से गाइड करने के लिए आपको प्रोजेक्ट Mentor की आवश्यकता होती है। Working on a project, project topic को फाइनल करने के बाद आप सभी Team मेंबर्स आपस में डिस्कस करके अपने अपने काम को बांट लीजिए, क्योंकि जब आपका जो प्रोजेक्ट वर्क का काम है वो छोटे-छोटे भागों में बढ़ जाएगा और हर Team मेंबर अपना पार्ट अच्छे से करेगा तो आपका जो प्रोजेक्ट है वो प्रॉपर मैनर में और जो आपका टाइम शेड्यूल है उसमें आसानी से पूरा हो सकता है। और जब सभी Team मेंबर्स अपने अपने लेवल पर अपना अपना पार्ट पूरा करते हैं तो उनको उस पर्टिकुलर पार्ट के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी भी मिलती है और वो उसको अच्छे से करते हैं। ये ध्यान रखिएगा कि जब भी आप प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं तो जो भी आप डाटा है, जैसे कि आप अगर फैब्रिकेशन का काम करते हैं तो जो भी आपने मटेरियल सेलेक्ट किया वो किस तरह का था, उसकी डायमेंशन कैसी थी, आपने फैब्रिकेशन प्रोसेस के लिए किस तरह की प्रोसेस यूज़ की है और किस तरह के मेथड अपनाए हैं, वो सभी आप रिकॉर्ड करते रहे। वो फोटोज़ के रूप में भी हो सकते हैं या उनको आप Videos के रूप में भी ले सकते हैं, क्योंकि ये सभी जो डाटा है वो आपको जब Project report बनानी होती है तो उस समय चाहिए होता है। तो आप ध्यान रखें कि सारा का सारा जो डाटा है उसको आप जब भी जिस स्टेप पर पहुंचे हैं प्रोजेक्ट में उस लेवल पर उसको रिकॉर्ड करते रहें।
Project report making, जब आपका पूरा प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद लास्ट हम Project report बनाते हैं। Project report एक ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है जो प्रोजेक्ट में यूज होने वाली सभी इंफॉर्मेशंस को दिखाता है। इसमें हम डिफरेंट टॉपिक्स कवर करते हैं, जैसे कि आपके प्रोजेक्ट का ओवरव्यू, इसका इंट्रोडक्शन, आपने क्या-क्या मटेरियल यूज किए हैं उसके बारे में, आपकी रिक्वायरमेंट्स, प्रैक्टिकल, थ्योरेटिकल कंसिडरेशन, आपने कौन-कौन से टास्क किए, आपका प्रोजेक्ट कंप्लीट करने के बाद उसका आउटकम क्या रहा, क्या-क्या है इसमें हमने एक्सपेरिमेंट किए हैं और कौन-कौन सी रिपोर्ट्स इसमें यूज हुई हैं और रिजल्ट क्या रहा था और कंक्लूजन क्या रहेगा, और लास्ट में आगे इसको फ्यूचर में कैसे आगे रिकमेंड किया जा सकता है और इसको इम्प्लीमेंट किया जाता है और इसका फ्यूचर स्कोप क्या है, ये सभी हम Project report के अंदर दिखाते हैं। तो इस लेक्चर को मैं यहीं पर एंड करता हूँ। I hope आप सभी को ये लेक्चर पसंद आया होगा। तो प्लीज़ इस लेक्चर वीडियो को Like करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी से मुझे मोटिवेशन मिलता है कि मैं आपके लिए इस तरह के और लेक्चर लाता रहूं। Thank you.